अयोध्या में सिवल लाइन के एक होटल में ठहरी भोजपुरी अभिनेत्री आमरपाली दूबे के कमरे से मोबाईल और लागुरुबे की जूलरी चोरी करने वालों को पुलिस ने दबोच लिया है। उसके पास से चोरी के तीन मोबाईल और सारी जूलरी बरामत की गई है। बताय जा रहा है कि आमरपाली दूबे के कमरे में तमल्लाडू से आए चोरों के गैंग ने ये चोरी की थी। जानकारी के लिए बता दें कि आमरपाली आयोध्या में भोजपरी फिल्म की शूटिंग के सलसले में होटल में ठहरी। सिजी टीवी के जरिये पुलिस ने चोरों को पकड़ने में सफलता पाई है। वाई आमरपाली दूबे ने पुलिस के सक्रियता की तारीफ करते हुए कहा कि वो इस घटना से बहुत डर गई थी। मैं नीचे रिसेप्शन पर बैठ की और पुलीस तब तक आ चुकी थी। मैंने पस अपने फोन से नीचे पोन किया था तब तक मैं जब तक नीचे पॉंचे पुलीस आ गई थी। और सीसीटी फोटिज देखना चालो हो गया था लगवाद नौ बजे क्या स्कास्ता थी। मैं बस यही सोच के मुझे डर लग रहा था कि सब सामान लेकर क्या कुछ अगर जब कोई आता कमरे में मेरी आंक खुल जाती तो क्या होता बस यही सारे थौट्स मुझे बहुत डर आ रहे थे। मैं सोई होई थी अच्छली सुभह मैं जगी थी और मेरे पापा का कमरा बाजू में ही था तो उनको दवाई देने गई थी तो मैंने दरवाजा खुला छोड़ दिया था उसकी बाद में वापस आके लॉक करना भूल गई बस वही एक गलती हो गई मुझे और फिर इतना जब मैं कल पूरे दिन सबसे बात करें थी प्रशासन के सभी लोग सब लोगों ने इतनी मदद की इतना आश्वासन दिया मुझे दिन बर जितने का सामान गया कोई भी आदमी पानिक करने लगेगा और मैं बहुत डरी हुई थी अंदर से तो जब मुझे सर बोल रहते कि तो मुझे लग रहता की ठीक है हो सकता है कि जिसने चुराया है वो मिल जाए बर जो सामान चुराया है वो थोड़ी मिल पाएगा मिलेगा दो-복्व तीन दिन दाग मिलेगा बहुत सारे नेगेटिव थोट सा रहे थे बढ़ यह बिलकुल मैंने सौचा नहीं था कि 24 गंतेक अंदर सारा सामान मतलब मेरे पर्स में एक एक लिपस्टिक तक इदर से उदर नहीं यह सोना तो बहुत दूर की बात है तो मैं उत्तर प्रदेश पुलीस को आयो दिया मैं आप सब लोगों ने जन्हों करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं यूज्स 24